हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? होप सो अच्छे होंगे। ये जो वीडियो बन रही है ये आपके कमेंट्स और मैसेजेस की वजह से बन रही है। मोस्टली स्टूडेंट ने मैसेज भी करा इंस्टाग्राम पे, देन कमेंट्स हर वीडियोस पे थे आ, कि सर इस बार कट ऑफ क्या जा सकता है, किस तरीके से हम तैयारी करें, आ, क्योंकि स्टूडेंट्स को अगर मिल जाए आ, कि कितना कट ऑफ जाने वाला है और कितनी हमें किस तरीके से प्रिपरेशन करनी है, तो ईजी हो जाता है स्टूडेंट्स के लिए कि तैयारी कैसे करना है। आ, तो इसी के रिगार्डिंग जो है आगे कट ऑफ बनाने से पहले आ, ये जो वीडियो बनाई है मैंने, इसमें आपको पुराना जो कट ऑफ गया है 2022-23 का सेकंड राउंड का, क्योंकि फर्स्ट राउंड में आपको मालूम है कि टॉप्स जो स्कोरर होते हैं स्टूडेंट्स उनको कॉलेज मिल जाता है। सेकंड राउंड में आ, आ, जो सबसे लोवेस्ट जो मार्क्स पे जो कॉलेजेस मिलते हैं, मतलब इतने आपको मार्क्स लाना है आपको कॉलेज मिल जाए, तो वो सेकंड राउंड में निकलता है। तो इसी रिगार्डिंग जो है मैंने आ, जो है वीडियो बना रहा हूँ मैं सेकंड राउंड की पिछले साल की, आ, तो इससे स्टूडेंट को बेनिफिट मिलेगा। ये वीडियो है गवर्नमेंट कॉलेजेस के हिसाब से। सेकंड राउंड में डिसाइड हो जाता है गवर्नमेंट का, क्योंकि थर्ड राउंड तक गवर्नमेंट कॉलेजेस जो है नहीं जाते हैं। सेकंड राउंड में पूरा डिसाइड होता है आ, आपके गवर्नमेंट कॉलेज का। प्राइवेट की बनेगी नेक्स्ट वीडियो, उसके अंदर जो है उसमें थर्ड राउंड का जो सबसे लीस्ट नंबर पे कौन सा कॉलेज आपको मिल जाता है, तो उसकी जो है वीडियो नेक्स्ट आपको देखने को मिलेगी, जिसमें प्राइवेट कॉलेज मेंशन किया जाएगा। अभी जो भी स्टूडेंट्स हैं फोकस करें कि गवर्नमेंट कॉलेज कैसे मिल जाए उन्हें, गवर्नमेंट कॉलेजेस के लिए आ, कितने मार्क्स चाहिए, और इसमें कैटेगरीज़ के हिसाब से भी बताऊंगा आपको कि अगर आप गवर्नमेंट स्टूडेंट्स हैं, आपने स्कूलिंग करी है, या फिर आप जो है एफएफ में हैं आते हैं, या जनरल कैटेगरी में, या ओबीसी में, या एस टी एस सी में, तो ये सब जो है इस वीडियो के अंदर डिस्क्राइब किया जाएगा, तो वीडियो से बने रहें। आ, ये आफ्टर अ लॉन्ग टाइम ये वीडियोस बन रही हैं, ये आप लोगों के कमेंट्स की वजह से। आ, ये जैसे आपको मालूम है चैनल जो बना है ये आप लोगों के लिए ही बना है, आ, इसमें बेनिफिट्स हमें कुछ नहीं है। ये चैनल जो है आ, आप लोगों को आ, सुविधा देने के लिए कि आप लोग जो स्टूडेंट्स परेशान हैं, जिन्हें सही आ, जानकारी नहीं मिल पाती कि सर कैसे आ, करें, किस तरीके से हमें माइंड सेट करना चाहिए कि हमें कितने मार्क्स आना चाहिए, तो उस वजह से जो है चैनल बनाया गया था। लास्ट टाइम भी आप पूरा पुराना चैनल्स में वीडियोस देखेंगे तो प्रायोरिटी वाइज जो है सारी आ, जो है आप लोगों को दिया गया है कि कट ऑफ के हर एक चीज़ का कैटेगरी वाइज जैसे आपके कमेंट्स आते थे उस हिसाब से जो है आपको जो है वीडियो प्रोवाइड की जाती थी। और एग्जैक्टली 99% जो एग्जैक्टली जो भी वीडियोस बनी है वो एग्जैक्ट आप देख सकते हैं, जो हमने प्रिडिक्शन करा था कितना स्कोर जा सकता है सेकंड राउंड का, फर्स्ट राउंड का, वो बिल्कुल करेक्ट रहा। बहुत से स्टूडेंट ने अप्रिशिएट भी करा इस चीज़ को लेके कि सर आपने जो बताया है।
जो CUT OFF आपने निकाला था बिल्कुल करेक्ट आया, मेरे मार्क्स इतने थे। और जिनका नहीं हो रहा था उन्होंने फर्दर जो है तैयारी करना चालू कर ली थी ड्रॉप लेके, तो उनको भी बेनिफिट हुआ। तो बने रहे चैनल के साथ। इसी तरह से जो चैनल चलता आ रहा है इस दिन के बाद से वो बिल्कुल वैसे ही आपको आ, मिलेगा। अगर आप कमेंट्स करेंगे, मैसेजेस करेंगे, अगर वीडियोस को लाइक किया जाएगा तो बिल्कुल आगे भी चैनल बनता रहेगा। तो यहाँ से वीडियो शुरू करते हैं। इसमें देख सकते हैं सबसे पहले मैं अटल बिहारी वाजपेयी जो लिस्ट में आता है उसी अकॉर्डिंग मैं ले रहा हूँ। अटल बिहारी वाजपेयी कॉलेज जो है अच्छा कॉलेज है, न्यूली कॉलेज है, न्यूली मैं नहीं कह सकता वैसे क्योंकि टू थाउजेंड एटीन में जो है ये कॉलेज ओपन हुआ था और काफ़ी अच्छा कॉलेज है। आ, इसमें आप देख सकते हैं ये ये जो लिस्ट है ये ओपन कब हुआ था और ये क्लोज कब कब हुआ है। आ, तो ये जो कॉलेज है जनरल कैटेगरी में 584 में ये कॉलेज आपको आ, मिल गया था सेकंड राउंड में। आप देख सकते हैं टोटल जो अलॉट हुई थी 25 सीट्स मिली थी, अलॉट हुई थी ये 584 में। तो जनरल कैटेगरी से जो बिलोंग करते हैं अगर आपके 584 के आसपास ही मार्क्स आएंगे आए होते तो जिनको मिला है उनके आए होंगे। और नेक्स्ट जो है CUT OFF जो है इसकी अकॉर्डिंग ही चलेगा। तो आप मान के चलें आपको इतने जनरल कैटेगरी वालों को गवर्नमेंट कॉलेज के लिए 584 मार्क्स के आसपास नंबर लाना है। आ, बात करते हैं उसके बाद आपके एससी वालों के लिए, एसटी वालों के लिए। एसटी वालों को 552 के आसपास अगर आपके मार्क्स होते तो आपको ये कॉलेज मिल सकता था। इसी तरह सॉरी 352 के आसपास अगर आपके मार्क्स होते तो आपको कॉलेज मिल। आ, इसी तरह एससी वालों को फोर फोर सेवेंटी वन के आसपास अगर आपके मार्क्स होते तो आपको ये कॉलेज मिल सकता था। आ, इसी तरह बात करें ओबीसी वालों के लिए, ओबीसी में आप देख सकते हैं जनरल का ओबीसी का ये है आपका, अगर आपको 578 अगर मार्क्स होते तो ये आपको कॉलेज मिल जाता। आ, इसी तरह आ, जो ईडब्ल्यूएस वाले हैं जो बिलोंग करते हैं उसमें आप देख सकते हैं ईडब्ल्यूएस वालों 567 अगर आपके मार्क्स होते तो आपको ईडब्ल्यूएस की डिग्री में भी मार्क्स मिल जाता। स्टूडेंट्स को ये समझना है जैसे ओबीसी आपका ये लिखा हुआ है एक्स और ओपी, जो एक्स वाले हैं वो आप लोग जो बिलोंग करते हैं उसमें आएंगे। Then अगर कोई स्टूडेंट्स गवर्नमेंट स्कूल से बिलोंग करता है तो उसका आप देख सकते हैं ये जीएस लिखा रहता है इसके अंदर। अगर कोई फ्रीडम फाइटर्स के कोटा लगाते हैं तो एफएफ होता है। फिजिकल हैंडीकैप वालों के लिए पीएफ पीएच होता है। इसी तरह ये जो है इसी इसी के अकॉर्डिंग जो है आ, आपके जो है ये कट ऑफ लिस्ट आती है। बहुत से मोस्टली स्टूडेंट जो समझ नहीं पाते सर कैसे क्या है, तो ये वीडियो में आपको आगे नेक्स्ट टाइम ऐसी लिस्ट आएगी तो आप समझ भी पाएंगे किस तरीके से इसको समझना है अगर आपका अलॉटमेंट सीट्स आती है तो। नेक्स्ट जो कॉलेज है आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स, ये जो है शेड्यूल का कॉलेज है।
आ, इसके अंदर भी आप देख सकते हैं, अगर आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो 556 पे आपको कॉलेज मिल गया होगा। अगर आपके इतने मार्क्स आते हैं तो जिनको मिला है स्टूडेंट्स को वो 556 पे मिला है। आ, इसी की तरह एस सी वालों को 446 पे मिला है। एस टी वालों को आप देख सकते हैं फाइव ओ थ्री फोर्टी पे मिला है। देन जनरल कैटेगरी वालों को सिक्स फाइव सिक्सटी फोर पे ये शेड्यूल का कॉलेज मिला है। आ, इसके अंदर आप देख सकते हैं ये अलॉटेड सीट है, ये सेकंड राउंड का है। तो ये जो मैंने लास्ट टाइम जैसा भी बताया आप लोगों को कि जिसके मिनिमम मार्क्स हैं, मिनिमम मार्क्स कितने आए हों कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए, तो शेड्यूल का कोई जनरल कैटेगरी में 564 भी किसी के मार्क्स हैं तो उसको ये कॉलेज मिल सकता था। देन बात करें सागर की। आ, सागर का कॉलेज जो है ये भी बड़ा अच्छा कॉलेज है। इसके अंदर आप देख सकते हैं अगर ई डब्ल्यू एस से आप बिलोंग करते हैं तो 577 पे ये कॉलेज आपको मिल जाता। आ, इसी तरह जो स्टूडेंट ओ बी सी से बिलोंग करते हैं तो 580 पे ये कॉलेज मिलता। देन एस सी कैटेगरी वालों को देख सकते हैं आप फोर सिक्सटी नाइन पे और एस टी वालों को फाइव थ्री फिफ्टी टू पे ये कॉलेज मिला। इसी तरह जनरल से जो बिलोंग करते हैं उन्हें सागर जो है 587 पे ये कॉलेज मिला है। सो देन जो है फोर्थ जो है देख सकते हैं आप छिंदवाड़ा है। ये स्टूडेंट्स को इसमें समझ में आ रहा होगा मुझे लगता है आई थिंक, क्योंकि ये जो है इस तरीके से अगर आपको समझ में नहीं आता था तो बिल्कुल इस वीडियो से आपको क्लियर हो जाएगा कि कितने आ, किस तरीके से आपको देखना है, क्योंकि बहुत सारे इसमें स्कोर लिखे रहते हैं, मार्क्स होते हैं, आ, जैसे एक्स जिसमें नहीं लिखा जाता वो भी फ्रीडम फाइटर एस एन लिखा होता है तो ये सैनिक जो कोटा लगता है उसके अकॉर्डिंग होता है। इसमें आप छिंदवाड़ा में देख सकते हैं ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में 558 में मिल गया, ओ बी सी वालों को फाइव सिक्सटी फाइव में मिला, एस सी में four fifty six, S T वालों को three forty two, then general category से जो बिलोंग करते हैं उनको फाइव सिक्सटी फाइव जो सिक्सटी सेवन पे ये कॉलेज मिला है, ये छिंदवाड़ा कॉलेज था। देन बात करें ग्वालियर की, ग्वालियर कॉलेज में आप देख सकते हैं जो स्टूडेंट ई डब्ल्यू एस से बिलोंग करते हैं उन्हें 590 पे मिला। देन ओ बी सी से जो बिलोंग करते हैं 595, एस सी कैटेगरी वालों को जो मिला है uh, वो 489 पे मिला। देन जो स्टूडेंट्स बिलोंग करते हैं एस टी से, एस टी से जन, एस टी में जो बिना कोटे के जो बिलोंग करते हैं एस टी कोटे से खाली ओनली, तो उन्हें 578 पे मिला।
आ, इसी तरह जनरल से जो बिलोंग करते हैं ग्वालियर कोटे में उन्हें 606 मार्क्स 606 मार्क्स पे जो है ग्वालियर कॉलेज मिला। आपको मालूम है ग्वालियर जो है टॉप फोर में आता है कॉलेज। फ़र्स्ट जो है जैसे आपको मालूम है इंदौर का है, देन उसके बाद गांधी मेडिकल, फिर जबलपुर मोस्टली स्टूडेंट्स पसंद करते हैं, फिर गवा ग्वालियर को उसके बाद पसंद करते हैं। तो ये फोर्थ नंबर पे ही तो कट ऑफ ऑब्वियसली इसका ज़्यादा गया था सेकेंड राउंड का भी। देन बात करें भोपाल का गांधी मेडिकल कॉलेज, इसके अंदर देख सकते हैं आप, ये भी अच्छा कॉलेज है, सेकंड नंबर पे प्रायोरिटीज़ में स्टूडेंट्स पसंद करते हैं इस कॉलेज को। तो इसमें भी आप देख सकते हैं जो स्टूडेंट जनरल ई डब्ल्यू एस से बिलोंग करते हैं और उसके अलावा उनका ना गवर्नमेंट कोटा लगा है, जो जो ई डब्ल्यू एस का खाली कोटा है, तो उनको आप देख सकते हैं मार्क्स जो है सिक्स हंड्रेड सिक्स पे ये कॉलेज मिल चुका है। और ओ बी सी वालों को जो मिला है ये सिक्स हंड्रेड फिफ्टीन पे कॉलेज मिला। देन जो एस सी कैटेगरी वाले हैं उनको फाइव हंड्रेड सेवनटीन पे मिला, एस टी वालों को फोर हंड्रेड सेवनटीन में मिला। देन जो जनरल से बिलोंग करते हैं उनको सिक्स ट्वेंटी पे, मीन्स सिक्स ट्वेंटी पे अगर आपके मार्क्स होंगे जनरल कैटेगरी में तो आपको यू आर में तो आपको गांधी मेडिकल कॉलेज मिल सकता है। इसी तरह ई डब्ल्यू एस में अगर आपके सिक्स हंड्रेड सिक्स होंगे ई डब्ल्यू एस में अगर कैटेगरी में तो आपको गांधी मेडिकल कॉलेज मिल सकता है। ये पिछले साल का कट ऑफ है, इसमें थोड़ा सा फाइव टेन मार्क्स का जो है ऊपर नीचे होता है सेकेंड राउंड के लिए। इसमें एग्जैक्ट जो है आ, जो है बता नहीं सकते इसके अंदर। सो, ये लास्ट टाइम इस मार्क्स से मिला था, आ, तो नेक्स्ट टाइम भी जो है हम कट ऑफ निकालेंगे। अभी आप लोगों के लिए स्टूडेंट्स के लिए अगर मैसेजेस आए, जैसे मैंने लास्ट टाइम कहा कि मैसेजेस और कमेंट्स आए आ, तो बिल्कुल जो है क्या जा सकता है और कब आपका एग्ज़ाम है और किस तरीके से आपको स्टूडेंट्स को तैयारी करना है, तो बिल्कुल जो है सब जो है वीडियोस बनेंगी, तो तो बने रहें साथ में। आप देख सकते हैं ये जो अब जो कॉलेज है ये दतिया का है। दतिया के अंदर जन ई डब्ल्यू एस से जो बिलोंग करते हैं उसे फाइव फिफ्टी एट में ये कॉलेज मिला था सेकेंड राउंड में। देन एस सी वालों को फोर फिफ्टी वन पे, एस टी वालों को थ्री फोर्टी थ्री फोर्टी पे तकरीबन जो है ये कॉलेज मिल गया था। दतिया में जनरल वाले को फाइव सिक्सटी सिक्स पे ये कॉलेज मिला था। देन जो नेक्स्ट जो कॉलेज है ये आपका रतलाम का है। रतलाम के कॉलेज में आप देख सकते हैं जो ई डब्ल्यू एस से बिलोंग करते हैं स्टूडेंट्स उनको 563 पे कॉलेज मिला था। देन ओ बी सी में 571 पे मिला था। ये जो है इसमें कंफ्यूज नहीं हो स्टूडेंट्स कि ये 162 लिखा हुआ है, 177, तो ये फ्रीडम फाइटर कोटा लगा है इसके अंदर, इसमें फिजिकल हैंडीकैप वाला कोटा लगा है, तो उन स्टूडेंट्स को जो है कोटा लगने के बाद मिलता है। देन एस सी का जो है उसमें आपको 462 अगर मार्क्स होंगे स्टूडेंट्स को मिले आए होंगे तो उनको ये रतलाम का कॉलेज मिला था। एस टी में फाइव थ्री three sixty eight marks जिसको स्टूडेंट को मिले होंगे, उनको मिला होगा। इसी तरह जनरल में आप देख सकते हैं कि जनरल में रतलाम जो कॉलेज मिला था, ये फाइव सेवेंटी सेवन पे मिला था। आ, उसके अलावा रतलाम के बाद जो कॉलेज है वो सतना है। सतना मेडिकल कॉलेज, इसके अंदर ई डब्ल्यू एस में आप देख सकते हैं सतना के अंदर फिफ्टी फाइव के अंदर फाइव फिफ्टी फाइव के अंदर आ, जो है जिसके मार्क्स थे उसको ये कॉलेज मिला था। आ, इसी तरह जो है आपका ओबीसी के अंदर फाइव सिक्सटी पे, एस सी के में फोर फोर्टी फाइव, एस टी में three thirty eight, then general में फाइव सिक्सटी थ्री के आसपास अगर मार्क्स थे तो ये कॉलेज मिला था। आ, बात करें one of the best college, priority wise जो स्टूडेंट्स जो सिलेक्ट करते हैं इसलिए बेस्ट कॉलेज है इंदौर का। इसके अंदर आप देख सकते हैं कि जो एससी से बिलोंग करते हैं स्टूडेंट, एससी से उन्हें फाइव थर्टी एट पे जो ये कॉलेज मिला था। जो एसटी से बिलोंग करते हैं उन्हें four forty four thirty three पे मिला था और जनरल कैटेगरी वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनको ये कॉलेज मिला था सिक्स थर्टी फाइव पे। हाँ, इसमें आप देख सकते हैं कि ई डब्ल्यू एस का कोई भी सीट इसमें दिख नहीं रही है आपको, क्योंकि सेकंड राउंड मैंने जैसे आपको बताया कि सेकंड राउंड तक ई डब्ल्यू एस की कोई सीट्स नहीं थी, अवेलेबल नहीं होगी, इसलिए जो है आ, ये यहाँ मेंशन नहीं करा गया ई डब्ल्यू एस कैटेगरी वाले को। तो यहाँ जनरल का, एस टी और एस सी और ओ बी सी की भी सीट नहीं थी, इसलिए ओ बी सी वाले को भी यहाँ तो सेकंड राउंड तक जाना है। फर्स्ट राउंड में कॉलेज मिल गया होगा ये सारे स्टूडेंट्स को, क्योंकि मैंने बताया जैसे प्रायोरिटी वाइज टॉप पे कॉलेज है ये। तो इसी तरह जो है आप देख सकते हैं इसके अंदर जो खंडवा का कॉलेज है, स्टूडेंट्स को दिख रहा होगा खंडवा का कॉलेज जो है। खंडवा के कॉलेज में जो ई डब्ल्यू एस से बिलोंग करते हैं उनको 558 पे, देन ओ बी सी से 566 पे, एस सी वालों को four six four fifty two, S T वालों को three ninety eight and then general वाले को 569 पे ये कॉलेज मिला था खंडवा का। कट ऑफ ऑब्वियसली बात है बहुत हाई गया पिछले दो सालों से, क्योंकि लास्ट टाइम देखा गया था 569 पे जो है विदिशा कॉलेज भी लोगों को मिला था इससे पहले ट्वेंटी ट्वेंटी वन में या ट्वेंटी ट्वेंटी टू में। तो ये इस बार कट ऑफ जो है तेईस का, बाईस तेईस का हाई गया था, इसलिए जो स्टूडेंट्स को जो है इतने ज़्यादा मार्क्स पे। आ, इस साल का जो है आप लोग पेपर दे के आएंगे, उसके बाद जो है कट ऑफ निकाला जाएगा, इससे कम भी कट ऑफ जा सकता है। आ, इसलिए मैंने कहा है कि आप लोग चैनल के साथ बने रहेंगे स्टूडेंट्स, तो बिल्कुल जो है आप लोगों को सारी जानकारी मिलती रहेगी कि पेपर के बाद कितना कट ऑफ। तो जैसे आपका एग्ज़ाम होगा नीट का, उसके बाद से जो है कट ऑफ़ जो है बनना चालू हो जाएगा इस चैनल पे। देन प्रिपरेशन के लिए भी किसी स्टूडेंट्स को कोई इशू आ रहा हो कि सर किस तरीके से प्रिपरेशन करें क्या क्या चीज़ें हम ऐड कर सकते हैं, किस तरीके से हमें तैयारी करनी चाहिए तो बिल्कुल मैसेज करें, कमेंट्स करें, तो बिल्कुल वो भी आपको उसके हिसाब से आपकी सहायता की जाएगी। इसमें आप देख सकते हैं जबलपुर का टॉप मोस्ट थ्री में जो टॉप थ्री में जो स्टूडेंट्स पसंद करते हैं कॉलेज इसके अंदर आप देख सकते हैं अगर ई डब्ल्यू एस से आप बिलोंग करते हैं तो आप फाइव नाइन्टी फाइव जो स्टूडेंट्स के मार्क्स आए थे उन्हें लास्ट टाइम कॉलेज मिला था। इसी तरह ओ बी सी वाले सेम ही रहा five ninety five S C K T वालों को four sorry four ninety five पे मिला था। एस टी वालों को थ्री नाइन्टी पे मिला था। एंड then general category वालों को जो कॉलेज मिला था वो सिक्स हंड्रेड सिक्स पे। यू आर वालों को जो मिला था सिक्स हंड्रेड सिक्स पे जबलपुर कॉलेज मिला था। देन बात करें शिवपुरी की। शिवपुरी जो स्टूडेंट्स को मिला था वो लास्ट टाइम आप देख सकते हैं ई डब्ल्यू एस कैटेगरी वालों को फाइव सिक्सटी वन पे मिला था, ओ बी सी वालों को फाइव सिक्सटी सिक्स पे, एस सी वालों को फोर फिफ्टी वन पे, एस टी वालों को जो मिला था थ्री फोर्टी एट पे, एंड then general वाले को मिले था फाइव सिक्सटी एट पे। तो शिवपुरी में फाइव सिक्सटी एट पे भी आपको कॉलेज मिला था। आ, बात करें स्टूडेंट्स रीवा की, तो रीवा में आप देख सकते हैं रीवा में आ, जो है ई डब्ल्यू एस कैटेगरी वाले बच्चे स्टूडेंट्स को जो भी था उसको आ, मिल गया था कॉलेज फाइव सेवेंटी नाइन पे। ओ बी सी से जो बिलोंग करता था फाइव एट्टी वन पे मिला। एस सी कैटेगरी वाले को फोर हंड्रेड सिक्स पे, एस टी एस टी वाले को सॉरी एस सी वाले को जो मिला था वो जो मिला था ये आपका फोर सेवेंटी वन पे मिला था। एस टी वाले को जो मिला था स्टूडेंट को फाइव फिफ्टी पे मिला था, देन जनरल वाले को फाइव नाइन्टी टू पे। आ, तो रीवा का भी CUT OFF देख सकते हैं आप, हाई गया तो रीवा भी मोस्टली स्टूडेंट जो है पसंद करते हैं इस कॉलेज को। यहाँ पे सारे आपके गवर्नमेंट कॉलेजेस हो चुके हैं। देन ये जो कॉलेज है गवर्नमेंट का डेंटल कॉलेज है, स्टूडेंट देख सकते हैं। डेंटल कॉलेज के अंदर आप देख सकते हैं जो ई डब्ल्यू एस से बिलोंग करते थे स्टूडेंट उनको फोर सेवेंटी फोर नाइन्टी सेवन पे मार्क्स मिला था, मार्क्स पे कॉलेज मिला था। इसी तरह फोर फिफ्टी टू पे O B C, four eighty one पे देन एस सी वालों को। तो ये जो है आपका डेंटल का था। बाकी जो है इसके अलावा जो है गवर्नमेंट इसमें अंदर जो है कवर हो चुके हैं। नेक्स्ट जो वीडियो बनेगी बिल्कुल वो प्राइवेट कॉलेजेस की बनेगी। प्राइवेट कॉलेजेस कितने पे बंद हुए थे और देन कितना जा सकता है, तो सेफ स्कोर जो है नेक्स्ट वीडियोस बनेंगी आपकी कि कितना सेफ स्कोर होगा। तो बिल्कुल बने रहे चैनल के साथ। इस वीडियो के लिए इतने ही। Thank you so much.